हलो दोस्तों हम लोग बात करने जा रहे है एग्रोकेमिकल सेटर की कमपणी जो की अभी दो थी मेले पे ले ही लिस्ट हुई थी और सबको काफी होप थी इस कमपणी से पर इसका शेयर ज्यादा भागनी रहा है एक ही रेंजबॉंड चल रहा है और अभी इतना बॉटम हो इसको शॉर्ट फॉर्म में काफी लोग आईपिल के नाम से जानते है तो जो लोग आईपियों में लिया है या जिन्होंने इंट्री की थी वह सब परिशान है कि केमिकल सेक्टर की कमपणी होके भाग क्यों ने रही है जबकि कमपणी फंडामेटली साउंड है एकदम करोड का इसने प्राफिट दर्ज किया था जो कि इसका ओल टाइम हाई प्राफिट था उसके बाउचित भी शेयर चला नहीं तो जो लोगों जन्हों परिशान है कि सको क्या करें तो दोस्तों जो लोगों इसमें एंट्री की नहीं है यह इस लेवल पे एंट्री कर सकते है आज इसका क्लोजिंग था 310 रुपे का 310 रुपीज का और इसका 52 भी खाया मत्तब ओल्टे माय तरा 368 रुपीज का तो इतना बॉटमाट लेवल पर मिल रही है इसे करने का अच्छा मौका है और जो लोगों इसमें ज्यादा रेट में एंट्री करके रखी भी है उसे होड कर सकते है क्योंकि देखिये दोस्तों जब शेयर कोई चलता है एक आप देखिये कि जो एग्रो केमिकल सेट्टर की जित्ती भी कंपनिया है उदानों का एकर हो या कोई भी हो वो काफी मतलब वो शेयर चलने रहे है जबकि यह आई-पी-एल एक्सपोर्ट भी करती है इसका मोनोपॉली है फंडामेटल इक्दम साउंड है और मार्केट लीडर भी है फिर भी यह शेयर इतना नह जाए यह शेयर तो इससे लिए जो लोग इसमें फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं 310 का रेट अभी जो बहुत अच्छा रेट है इसमें आड करके भूल जाए लाउन टाम के लिए लाउन टाम के लिए बहुत अच्छे कंपनिये और जो लोग सुंट अच्छा है जो लोग जो लोग इसको लेकर रखे हैं वह ओल कीजिए क्योंकि आने वाले काश्टर मीश रची आने का इस्पेटेशन है क्योंकि अभी जैसे बारिश की सिजन में काफी पर्चेसिंग होती है अगरो चैमिकल्स की तो वह हिसाब से भी इसकर रच्छा अच्छाने की एस्पेटेश